हम किसी की लखीर छोटी करदे में अपना समय बरबाद नहीं करते हैं हम हमारी लखीर लंबी करदें लिए जिंद्ध की खपादे आप इतने उची चले गए हैं कि आप जड़ों से उखड़ चुके हैं लेकिन मैं चुनोती देता हूं 2004 से 2014 तक शासन में बैठे हुए लोगों ने अधिक्रुत कारकम में एक बार भी एक बार भी अतल जी की सरकार की तारीप की हो उनके अच्छो कामों का उलेकिया हो तो जुरूर इस्पटल पर रखे इतना ही नहीं अतल जी छोड़ो नर्सिमाराव की सरकार की तारीप की हो उनक इतना ही नहीं यह अभी के भाषण में भी एक बार जोसर मनमुन सीची का नाम बोले होते तो मुझे रखे शायद मैं पहला प्रदान मंत्री हूँ तो इसने दो बार यह कहा है कि आजहादी से लेकर के अब तक केंद्र की और राज की जितनी भी सरकारे हुई जी समना सबका देश को आगे ले जाने में योगदार है मैंने देख जी जब आपने हर चीज में कल तो बड़े नारे बुलबा लिए किसे ने किया किसे ने किया किसे ने किया आज पती जून है साहब बहुत लोगों को जान जारी भी ने कि पती जून क्या है अगल भगल वह पूछरा परता है पती जून की वो रात देश के आत्मा को कुचल दिया गया था धारत में लोग तंत्रा समिधान के पन्नों से पैदा नहीं हुआ है ब्भारत में लोग संत्रा सद्यों से हमारी आत्मा देश के मिडिया को दबोच दिया गया था देश जेंपुर्शों को जेल के सलाखों के पिशे बंद कर दिया गया था पुरे ह vai स्टान दिया गया था और सिरफ किसी की सत्ता चली न जाए इसली जब हम अर्थ व्यवस्था में ग्यारा या तेरा नवर पर जब पहुँचे थे तो इतना बड़ा उमंग और उसा के साथ बैंक्स थपथपाई जा रही थी और बहुत बड़े एचिमेंट के रूप में शीच को प्रदर्शित किया गया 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 या तेरा पर पहुंचे थे लेकिन जब छे पर पहुंचे तो ऐसा लग रहा है इसा क्यों हो गया अरे देश वही है जी हम भी देश के लोग हैं 11 पर जाने पर आना दाता है तो च्छे पर तो ओर आना चाहिए five trillion dollars economy क्यों हम सबका सपना comment क्यों नहीं होना जोई हम सबने मिलकर कर के देश को five trillion ले चाएंगे कि संगसद होने वाला आई और मैं मानता हूं कि इसके लिए हम सबने मेहनत करनी चाहिए और वो दिशा में आगे जाना चाहिए एक सपना लेकर के चलना चाहिए और मुझे विश्वात है हमारे देश में मेकिन इंडिया मज़ाग बहुत उड़ा लिया लेकिन का को इस बात से इंकार कर सकता है कि देश में मेकिन इंडिया होना चाहिए